हेलो दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप बेहतर होंगे। साथियों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Greater Noida में बनने वाले एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट के बारे में आपको जानकारी देना चाहता हूं। आज मैं ये Greater Noida से जुड़ी हुई बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है, जिससे हर Greater Noida वासी के लिए एक मतलब बहुत आप गौरवान्वित महसूस करेंगे। Greater Noida के परिप्रेक्ष्य में ये न्यूज काफ़ी एक अपने आप में महत्व रखती है। साथियों, जैसे आपको पता है कि हिंदुस्तान का तकरीबन हर बड़ा शहर किसी ना किसी रेलवे स्टेशन से जरूर कनेक्टिविटी के थ्रू जुड़ा हुआ है। वो बड़े महानगर हो, छोटे शहर हो या कस्बे हो, क्योंकि हमारे देश में आज भी यातायात के आवागमन के लिए एक रेल जो ट्रांसपोर्ट का माध्यम है उसको काफ़ी वरीयता दी जाती है। काफ़ी उसका लिंक पूरे देश में एक दूसरे से जुड़ा होता है, काफ़ी इकोनॉमिक एक सेक्शन होता है और एक सेफर सिक्योरिटी के पर्पज से भी। तो अभी तक जो Greater Noida में सभी लोगों को एक जो कमी महसूस होती थी, Greater Noida के अधिकारियों को भी महसूस होती थी, यहाँ के जो रहने वाले बासिंदे हैं उनको भी महसूस होती थी, अभी तक Greater Noida के पास अपना कोई भी रेलवे स्टेशन है नहीं, जिससे कि आदमी के आवागमन के लिए, कहीं आने जाने के लिए Greater Noida वासियों को स्पेशल किसी दूसरे शहर पर निर्भर रहना पड़ता है। जैसे किसी को ट्रेन के द्वारा लखनऊ जाना है, बनारस जाना है, कोलकाता जाना है, मुंबई जाना है, तो ज़्यादातर लोग अभी जो होता है कि Greater Noida से वो लोग दिल्ली की तरफ कूच करते हैं, दिल्ली या गाज़ियाबाद, वहाँ से ट्रेन का जो प्लेटफॉर्म का टिकट होता है, जहाँ पर वहाँ पर कनेक्टिविटी के लिए मिलता है, वो सब सुविधाएं अभी Greater Noida में है नहीं। लेकिन आज की जो मैं आपको खबर से रूबरू कराना चाह रहा हूँ वो इसी को लेकर के एक, एक सब्जेक्ट पर आधारित है कि Greater Noida शहर को भी अपना एक अब रेलवे स्टेशन मिलने वाला है। बहुत जल्दी Greater Noida प्राधिकरण, उत्तर प्रदेश सरकार और रेलवे के साथ मिलकर के शहर में बोड़ाकी गांव के नज़दीक अपना एक रेलवे स्टेशन बनाना की प्लानिंग शुरू हो चुकी है। उसकी ऑलमोस्ट ज़मीन भी एक्वायर कर ली गई है, लेकिन कुछ ज़मीन तकनीकी अड़चनों की वजह से अभी तक डिले था। कुछ लोग, कुछ किसान स्थानीय वहां कर वो कोर्ट चले गए थे ज़मीन के इशू को लेकर के, बीच में रेलवे का इशू आ गया था। रेलवे के जो इश्यूज होते हैं, रेलवे की जो कार्रवाई होती है, उसमें काफ़ी समय लगता है। लेकिन अब अधिकारियों की और सरकार की थोड़ी तत्परता की वजह से इस प्रोजेक्ट पर अब काफ़ी उम्मीद है कि हमारे Greater Noida शहर को बहुत जल्दी एक अपना रेलवे स्टेशन भी मिल जाएगा, जो बोड़ाकी गांव के पास है। तो उसी से संबंधित जानकारी का हम आपको बताना चाह रहे हैं कि एक जगह मिलेगी मेट्रो रेल डीलक्स बस है, ट्रांसपोर्ट हब को मिली मंजूरी।
तो जो ये रेलवे स्टेशन आपका मैंने बताया Greater Noida शहर का बनने जा रहा है, रेलवे स्टेशन के साथ साथ प्राधिकरण की मंशा है कि यहां पर रेलवे के साथ साथ आपको मेट्रो की कनेक्टिविटी प्लस एक अंतरराज्यीय बस अड्डे का निर्माण, यानी आपको एक ही जगह पर बोड़ा की जो मेट्रो स्टेशन है, मेट्रो वहां पर प्रपोज्ड है, बोड़ा की स्टेशन से भी दो किलोमीटर की दूरी तक मेट्रो स्टेशन का नेटवर्क ऑलरेडी कनेक्टेड है। जहां तक मेट्रो का भी डिपो है Greater Noida में, वहां से बोड़ा की जो रेलवे स्टेशन है उसकी तकरीबन दूरी दो किलोमीटर के आसपास होगी। तो वहां तक मेट्रो की डीपीआर बन चुकी है, मंजूरी मिल चुकी है। उसके साथ साथ बोड़ा की जो मेट्रो स्टेशन है जो रेलवे लाइन के किनारे बिल्कुल सहारे बनेगा, वहां पर रेलवे भी अपना एक बहुत भव्य और बहुत ही बड़ा एक शहर का रेलवे स्टेशन बनाने जा रही है। और इसके साथ साथ दूरी, जो लंबी दूरी की बसें होती हैं, जो अंतर्राज्यीय बस अड्डा होता है, वो भी अभी Greater Noida में आपको देखने को नहीं मिलता। उसकी भी स्थापना के लिए अथॉरिटी ने अपने प्लानिंग को काफ़ी तेज़ी से स्टार्ट कर दिया है। तो यानी आपको Greater Noida शहर के अंदर अब मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब, जिसका मैंने आपको पहले भी एक दो वीडियो में जिक्र किया है, वो बनने का ऑलमोस्ट रास्ता साफ हो गया है। अब आपको लंबी दूरी की ट्रेन पकड़ने के लिए शहर से दिल्ली या गाजियाबाद की तरफ नहीं कूच करना पड़ेगा। Greater Noida के अंदर से ही आपको हर जगह की ट्रेन के आवागमन की सुविधा मिल जाएगी। उससे क्या होगा कि शहर में आने वाले लोगों का एक ग्राफ बढ़ेगा, लोगों को जो दूर जाते हैं, दिल्ली की तरफ जाते हैं, वहाँ से जो समय लगता है, जो एक यातायात में एक आदमी का समय खर्च होता है, उस सब समय में खर्च कटेगा और लोगों की अप्रोच बढ़ेगी, लोगों का इंटरेस्ट बढ़ेगा। Greater Noida शहर में जो एक कमी थी रेलवे स्टेशन की, वो अब बहुत जल्द पूरी होने जा रही है। तो इसका मैं आपको स्लाइड्स के माध्यम से दिखाता हूं। ये जो Greater Noida स्टेशन जो बनेगा मेट्रो वाला, आप जो Greater Noida का मैप देख रहे हैं, यहाँ पर Greater Noida का सेंटर परी चौक है। यहाँ से बोड़ा की मेट्रो स्टेशन की दूरी यहाँ पे चार किलोमीटर है। इस पूरे एरिया में ये रेलवे की लाइन है, दिल्ली कोलकाता हावड़ा लाइन, इस पर प्रपोज्ड है, जो पूरा शहर का एक सेंट्रल पॉइंट ही मान के चलिए आप, मुश्किल से परी चौक से दस मिनट की डिस्टेंस पर होता है। एमएमटीएच और एमएमएलएच, ये वर्ड आपको मैं बताना चाहता हूं, जैसे मैंने इसका जिक्र किया था। एमएमटीएच होता है multi modal transport hub and MMLH हो गया मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब।
जी हाँ, यहाँ पर दो बड़े लॉजि हब बनने वाले हैं। एक तो जो मैंने बताया था आपका डीएमआईसी कॉरिडोर है, उसको बोलते हैं मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब, यानी जो रेल है दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, उस पर सिर्फ आपका लॉजिस्टिक्स ट्रेन यानी जो कंटेनर होते हैं उस पर डबल डेकर कंटेनर की ट्रेनें चलेंगी जो दिल्ली से मुंबई को सीधा पोर्ट से कनेक्ट करेंगी, जिसमें कंटेनर की आवाजाही होती है। उस पर कोई पैसेंजर ट्रेन नहीं चलेगी। वो सिर्फ और सिर्फ उत्तर भारत को पूरे दुनिया से सी के थ्रू जोड़ने के लिए रेलवे लाइन है जो मुंबई पोर्ट पर पहुंचती है, वहां से कनेक्टिविटी का वो प्रोजेक्ट ऑलरेडी 95% कंप्लीट हो चुका है। ट्रायल ट्रेन चल चुकी है वहां पर और जो तकनीकी सुविधाएं हैं, तकनीकी जरूरतें हैं, उन पे काम चल रहा है। तो वो आपका हो गया multi modal logistic hub. And second है multi modal transport hub. Transport hub जो मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक है वो यही है जो मैं आपको आज चर्चा कर रहा हूं, जिस विषय पर मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब में मल्टी मॉडल यानी कई टाइप के आपके ट्रांसपोर्ट, यानी मेट्रो हो गया, सेकंड आपका ट्रेन हो गया, रेलवे हो गया, और थर्ड आपका हो गया डीलक्स बसेस। यानी वहां पे आपको तीनों टाइप की सुविधाएं एक ही छत के नीचे मिलेंगी। उसको मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब का नाम दिया है Greater Noida अथॉरिटी ने। एमएमटीएच और एमएमएलएच के लिए पूरी जमीन मिलने का रास्ता साफ हो गया है। चार गांवों की किसानों की परिसंपत्तियों का भुगतान करने पर बोर्ड ने लगाई मोहर। 44 हेक्टेयर जमीन मिलते ही दोनों प्रोजेक्ट की जमीन की जरूरत पूरी हो जाएगी। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि इस प्रोजेक्ट से संबंधित ज्यादातर जमीनें पहले ही एक्वायर कर ली गई हैं, लेकिन कुछ चुनिंदा जमीनें बची थी जो कानूनी और तकनीकी अड़चनों की वजह से नहीं मिल पा रही थी। उन जमीनों का मिलने का रास्ता साफ हो चुका है। तो उनका रास्ता साफ होते ही प्राधिकरण की जो प्लानिंग है, अथॉरिटी की जो पूरी अपनी एक परियोजना है, उसमें अब ज्यादा समय नहीं लगने वाला। Greater Noida शहर की दो महत्वाकांक्षी परियोजनाओं multi modal logistic hub and multi modal transport hub को पंख लग जाएंगे। इन दोनों परियोजनाओं के लिए जमीन की अड़चन खत्म हो जाएगी। इन दोनों परियोजनाओं के लिए चार गांवों की 44 हेक्टेयर जमीन पर बनी इमारतों की कीमत अदा करने के लिए Greater Noida प्राधिकरण तैयार हो गया है। मंगलवार को Greater Noida प्राधिकरण के चेयरमैन मनोज कुमार सिंह की अध्यक्षता में आयोजित 130वीं बोर्ड बैठक में इस प्रस्ताव पर मोहर लग गई है। इन दोनों परियोजनाओं से दादरी और आसपास के इलाकों में विकास रफ्तार पकड़ेगा, रोजगार के नए अवसर और निवेश बढ़ेगा।
बोर्ड बैठक में मिली मंजूरी। Greater Noida के मुख्य कार्यपालक अधिकारी ऋतु माहेश्वरी जी इन दोनों प्रोजेक्ट की गति देने के लिए प्रयास कर रही थी, किसानों से लगातार बातचीत कर रही थी। मंगलवार को हुई बोर्ड बैठक में औद्योगिक विकास विभाग के प्रमुख सचिव नरेंद्र भूषण जी, नोएडा Greater Noida प्राधिकरण के सीईओ ऋतु माहेश्वरी, यमुना विकास प्राधिकरण के CEO doctor Arvind Singh, Greater Noida प्राधिकरण के ईशो मनदीप डिबली और आनंद वर्धन समेत अन्य सदस्य शामिल हुए। यानी Greater Noida से संबंधित जितने भी अधिकारी सीनियर लेवल से लेकर के टॉप मोस्ट लेवल के सारे अधिकारियों के बीच बैठ के मंथन हुआ, बोर्ड बैठक हुई, जिसमें यह प्रस्ताव साफ हो गया है, जमीन मिलने का प्रस्ताव साफ हो गया है, तकनीकी अड़चनें दूर हो गई हैं। तो अब ये सारी योजनाएं मुहूर्त रूप लेने में ज्यादा समय नहीं लगेगा। Greater Noida प्राधिकरण की सीईओ ऋतु माहेश्वरी ने बताया कि मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक और मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब के लिए चौदह गांवों की चार सौ अठहत्तर जमीन की दरकार है, जिसमें से तिरासी हेक्टेयर जमीन को छोड़कर शेष जमीन अथॉरिटी के पास है। ये तिरासी हेक्टेयर जमीन चिठेड़ा, कठेड़ा, बोड़ा की और पल्ला गांव की है। हाल ही में इस तिरासी में से उनतालीस हेक्टेयर जमीन और प्राप्त हो गई है। शेष चवालीस हेक्टेयर जमीन में किसानों की परिसंपत्तियां हैं। किसान इन परिसंपत्तियों की कीमत मांग रहे हैं, जिनकी वजह से जमीन नहीं मिल पा रही थी। सीईओ ने कहा कि इस अड़चन के कारण दोनों अहम परियोजनाएं आगे नहीं बढ़ रही थी। छियासठ पॉइंट छिहत्तर करोड़ रुपए का खर्च आएगा। नोएडा प्राधिकरण की सीईओ ही महेश्वरी जी ने बताया कि प्रस्ताव बोर्ड बैठक में समक्ष रखा गया, बोर्ड ने इस पर अनुमति देती है। इन चार गांवों की जमीन चवालीस हेक्टेयर जमीन में स्थित परिसंपत्तियों की कीमत का आकलन किया गया है। इसमें से लगभग छियासठ पॉइंट छिहत्तर करोड़ रुपए का खर्च प्राधिकरण पर आएगा। आपको बता दें कि किसानों की परिसंपत्तियों के भुगतान पर अब तक निर्णय नहीं हो पाने के कारण इन दोनों परियोजनाओं के लिए जमीन नहीं मिल पा रही थी। लंबे समय से मसला अटका हुआ था, अब यह मसला सुलझ गया है और दोनों परियोजनाएं रफ्तार पकड़ लेंगी। किसानों के लिए भी ये बड़ी उपलब्धि है। आसपास के किसानों को रोजगार मिलेगा, आसपास के किसानों को निवेश का अवसर मिलेगा। अब इस बारे में थोड़ी सी विस्तृत चर्चा कर लेते हैं हम कि मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब और मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब दोनों की क्या-क्या विशेषताएं हैं। बोड़ाकी के पास प्रस्तावित मल्टी मॉडल हब के लिए जुनपत और बोड़ाकी गांव की जमीन चाहिए थी। इस परियोजना के तहत रेलवे, बस अड्डा और मेट्रो कनेक्टिविटी एक साथ विकसित की जाएगी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब है उसके लिए आपको रेलवे, बस अड्डा और मेट्रो कनेक्टिविटी तीनों ही एक जगह मिलेंगी। यानी आप मेट्रो से Greater Noida के रेलवे स्टेशन, जिसका नाम बोड़ाकी रेलवे स्टेशन है, उस पर जाते हैं तो एक ही कॉरिडोर के अंदर आपको बाहर कहीं नहीं जाना होगा। आप वहां से रेलवे के लिए भी कहीं पर जा सकते हैं और डीलक्स बस के थ्रू भी आप कहीं से जा सकते हैं। लेकिन रे जैस जैसा कि बताया कि रेलवे, मेट्रो और बस तीनों का एक कॉम्बिनेशन होगा एक जगह एक साथ। वहां पे आपको अलग अलग भटकने की जरूरत नहीं होगी। वहां से आप लंबी दूरी के लिए, नज़दीक के लिए, अपना जहां भी गंतव्य स्थान है उसके लिए आपको सारी की सारी सुविधाएं through railway, through metro, through bus आपको एक जगह एक ही छत के नीचे मिलेंगी। बोड़ाकी के पास रेलवे टर्मिनल बनाया जाएगा, इसको रेलवे ने मंजूरी दे दी है। जैसे मैंने पहले बताया था कि इसको अब रेलवे से भी मंजूरी मिल चुकी है। यहाँ से पूरब की ओर जाने वाली अधिकतर ट्रेनें चलेंगी। इससे दिल्ली, नई दिल्ली और आनंद विहार टर्मिनल पर ट्रेनों का दबाव कम होगा। ट्रांसपोर्ट हब में अंतर्राज्यीय बस अड्डा भी बनेगा। मौजूदा Noida greater Noida metro route का विस्तार मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब तक होना है। ट्रांसपोर्ट हब से लोकल बसें भी चलाई जाएंगी। बोड़ाकी रेलवे स्टेशन को अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप दिया जाएगा। जो बोड़ाकी का मेट्रो स्टेशन और रेलवे स्टेशन बनेगा, उसकी सरकार की मंशा है कि उस रेलवे स्टेशन को एक आदर्श, एक बहुत बड़े स्तर पर डेवलप किया जाए, जो दूसरे और रेलवे स्टेशनों के लिए एक नज़ीर बनेगी, उनके लिए एक बहुत उदाहरण पेश होगा। इस तरह का इनकी मंशा है प्राधिकरण की बनाने की। और जैसे मैंने बताया कि रेलवे, चूंकि ये जो बोड़ाकी है स्टेशन है, ये जो रेलवे की बड़ी लाइन है, दिल्ली कोलकाता मेन लाइन सबसे पुरानी रेलवे लाइनों में गिनती होती है, उस पर स्थित है। तो उस लाइन पर ज़्यादातर पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार की और कोलकाता नॉर्थ ईस्ट की तरफ की ट्रेनें जाती हैं। तो दिल्ली से जितनी भी ट्रेनें नॉर्थ ईस्ट, बिहार या ईस्टर्न यूपी की तरफ जाती है, सारी इसी रूट से जाती है। तो रेलवे और केंद्र सरकार की मंशा भी है, चूंकि रेलवे दिल्ली के जो स्टेशन है, आनंद विहार हो गया आपका, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन, पुरानी दिल्ली, वहां पर रेलवे का ट्रैफिक काफ़ी बढ़ चुका है। आपने देखा भी होगा, जब बाहर से ट्रेनें आती हैं तो दिल्ली की सीमा में प्रवेश करते हैं उनकी स्पीड कम हो जाती है। आउटर लाइन पर बहुत काफ़ी काफ़ी देर ट्रेन वेटिंग पीरियड में खड़ी रहती है। उसी को देखते हुए सरकार की मंशा है कि जो दिल्ली से लंबी दूरी की राजधानी शताब्दी या और दूसरी वंदे भारत ट्रेनें चलाई जाती हैं, उनको दिल्ली से ना चला करके बोड़ाकी में जो बनने वाला एक बहुत बड़ा रेलवे स्टेशन है वहां से शायद ऑपरेट की जाए, क्योंकि यहाँ से आगे ट्रांसपोर्ट रेलवे का काफ़ी स्मूथ रहता है, भीड़ भाड़ नहीं रहती। तो यहाँ से रेलवे में भी और आम लोगों के लिए भी समय की काफ़ी बचत होगी। और भविष्य में हो सकता है पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, कोलकाता, उस तरफ की चलने वाली जो हायर ट्रेनें हैं, जैसे शताब्दी हो गई आपकी, राजधानी एक्सप्रेस हो गई, गतिमान हो गई, वंदे भारत हो गई, उन सभी का शायद स्टॉपेज दादरी में बनने वाले, greater noida में बनने वाले रेलवे स्टेशन से ही स्टार्टिंग पॉइंट हो। जहां तक मुझे लगता है सरकार इसी तथ्य पर काम कर रही है, इसी बिंदु पर फोकस दिखता है इन सब चीज़ों को देख करके, जिससे कि दिल्ली में जो रेलवे के टर्मिनल है, मैंने बताया वहां पे काफ रेलवे का ट्रैफिक का बहुत प्रेशर रहता है, तो उस प्रेशर को कम करने के लिए तो रेलवे स्टेशन का निर्माण किया जा रहा है। तो ये एक सारी की सारी खबर greater noida से संबंधित लोगों के लिए और greater noida शहर के लिए एक काफ़ी मतलब मील का पत्थर साबित होगा। आम लोगों की काफ़ी शिकायतें भी होती थी, काफ़ी समय से डिमांड भी थी कि greater noida को एक विश्व स्तरीय शहर है जो, उसको एक अपना रेलवे स्टेशन मिलना चाहिए, जो शायद अब कुछ दिनों में हम सभी आप लोगों के सामने उपस्थित होगा। क्या है multi modal logistic hub? Multi modal logistic hub के लिए दादरी, जुनपत, चिठियाड़ा, कठियाड़ा, पाली, बोड़ाकी और थापखेड़ा आदि की जमीन ली जा रही है। चार सौ अठहत्तर हेक्टेयर जमीन पर ये दोनों प्रोजेक्ट विकसित किए जाएंगे। लॉजिस्टिक हब से उद्योगों के लिए माल ढुलाई के लिए राह आसान हो जाएगी। नोएडा, greater noida यमुना प्राधिकरण के उद्योगों की जरूरत को देखते हुए यह परियोजना बेहद अहम है। मुंबई, गुजरात आदि जगह पर जाने में चार से पाँच दिन लगते हैं। इसको शुरू होने के बाद माल डेढ़ दिन में पहुंच जाएगा। लॉजिस्टिक हब में वेयर हाउस भी बनेंगे। जो ये रेलवे स्टेशन बन रहा है जिसमें आपका मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब है, उसी के साथ जस्ट एडजॉइनिंग में जो दूसरा प्रोजेक्ट है उसका नाम है मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब, जिसकी हम कई बार चर्चा कर चुके हैं, जिसको हम कई बार आप लोगों से शेयर कर चुके हैं। ये जो परियोजना है ये उत्तर भारत की सबसे बड़ी परियोजनाओं में शुमार है, जो ना सिर्फ greater noida के लिए बल्कि संपूर्ण उत्तर प्रदेश, स्पेशली उत्तर भारत के लिए एक बहुत अहम प्रोजेक्ट है। ये जो प्रोजेक्ट है, मैंने जैसे आपको पहले बताया कि दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर नाम है इसका। दिल्ली नाम जरूर है लेकिन ये परियोजना स्टार्ट होती है greater noida से। greater noida को भी दिल्ली का ही पार्ट माना गया है। हालांकि ये रेलवे लाइन दिल्ली में कहीं टच नहीं करेगी, लेकिन चूंकि इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है, इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का, जापान गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट का, सभी की अपनी अपनी हिस्सेदारी है। तो दिल्ली मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की शुरुआती जगह greater noida का बोड़ाकी रेलवे स्टेशन के पास है। यह परियोजना इतनी अहम इसलिए है, जैसे मैंने कहा पूरे उत्तर भारत में जो भी एक्सपोर्ट का सामान जाता है, जो भी सामान एक्सपोर्ट होता है, वो आपको पता ही होगा एक्सपोर्ट का 99% सामान समुद्री जहाजों के थ्रू जाता है। लेकिन समुद्री किनारा हमारे उत्तर भारत में ना होकर के शहर के, हमारे देश के मध्य भारत के आप कह लीजिए मुंबई और गुजरात के जहाँ पर समुद्र के तट है, वहाँ से बड़े बड़े शिपमेंट के थ्रू एक्सपोर्ट होता भी है और इंपोर्ट भी इंडिया में आता है। लेकिन वहाँ तक माल पहुँचाने के लिए, वहाँ तक माल पहुँचाने के लिए कंटेनरों में माल जाता है। अब से पहले जो माल जाता था वो दिल्ली के रेलवे स्टेशन तुगलकाबाद में कंटेनर डिपो बहुत बड़ा है, वहाँ से रेलवे की जो लाइन है, जो पुरानी लाइन है दिल्ली मुंबई रेलवे लाइन, उसके थ्रू पहुँचता था। लेकिन चूंकि वो रेलवे लाइन काफ़ी पुरानी और काफ़ी संक्रिय और काफ़ी उस पर ट्रैफिक का लोड रहता है, तो वहाँ से वो प्रोजेक्ट में उसमें जो कंटेनर रेल के थ्रू जाते थे उसको एक कंटेनर को यानी पूरी ट्रेन को पहुंचने में <coughs> दिल्ली से मुंबई पोर्ट तक अब तक या अब से पहले चार से पांच दिन लगते थे। लेकिन इस परियोजना के बनने से, क्योंकि इसकी पूरी रेलवे लाइन की अलाउट जो रेलवे लाइन है इसकी अलाइनमेंट बिल्कुल डिफरेंट है, बीच में कोई नई लाइन बनी है, कोई अवरोधक नहीं है, कोई कहीं बीच में कोई इस पर कनेक्टिव नहीं दी गई है, तो ये नॉन स्टॉप रेलवे की लाइन होगी। इस पर सिर्फ माल ढुलाई के लिए कंटेनर चलेंगे और सीधा Greater Noida को मुंबई पोर्ट से जोड़ेगी। जो ये काम पहले चार से पांच दिन में होता था, अब वही कंटेनर मात्र छत्तीस घंटे यानी डेढ़ दिन के अंदर पोर्ट पर पहुंच जाएगा। तो इसमें हम आप लोग सामान्य रूप से समझ सकते हैं कि चार पांच दिन और डेढ़ दिन में कितना बड़ा डिफरेंस होता है। अगर समय के संबंध में देखें, अगर एक्सपोर्ट इंपोर्ट के संबंध में देखें, तो समय की इस प्रोजेक्ट से बहुत बड़ी बचत होगी और पूरे नॉर्थ इंडिया का जो कलेक्शन पॉइंट कह लीजिए, एक्सपोर्ट जो भी सामान होगा वो इसी पॉइंट से होगा, जो पूरे नॉर्थ इंडिया में इंपोर्ट होकर आएगा वो इसी पॉइंट से होगा, फिर इस पॉइंट से देश के उत्तर भारत के बाकी हिस्सों में जाएगा। इसी डीएमआईसी प्रोजेक्ट से लगा हुआ फिर ईस्टर्न कॉरिडोर भी आता है, जो आपका कोलकाता से लुधियाना तक बना हुआ है, वो खुर्जा में कनेक्ट होता है। खुर्जा से डीएमआईसी तक की दूरी कम मुश्किल से 40 से 50 किलोमीटर होगी, वो भी रेलवे लाइन के थ्रू जुड़ चुका है। तो ईस्टर्न कॉरिडोर का कनेक्टिविटी भी डीएमआईसी पे होगा, पूरे नॉर्थ इंडिया का सेंट्रल हब बनेगा। तो एक्सपोर्ट के लिए जो एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है हमारे देश में, एक विदेशी मुद्रा को आने के सापेक्ष में भी, तो उससे संबंध में समय की और एक सबसे ज़्यादा मान लीजिए आप टेक्नोलॉजी की, आपको आने जाने में जो इतना खर्च होता है, बेवजह समय लगता है, उसकी काफ़ी बचत होगी। तो वो क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट ही चाहती थी कि इस प्रोजेक्ट को बहुत तेज़ी से किया जाए, मैक्सिमम राशि इसमें सेंट्रल प्रोजेक्ट लगी हुई है गवर्नमेंट की और जापान गवर्नमेंट की, तो इस लिहाज से ये परियोजना सबसे अहम परियोजनाओं में शामिल है। और ये सौभाग्य है कि ये परियोजना Greater Noida में ही स्थित है। तो इस परियोजना के चलने के बाद शर्तिया रूप से Greater Noida में आपको काफी कुछ चेंजेस देखने को मिलेगा।
तो साथियों, आज चर्चा की थी हमने आपको जो Greater Noida में नया बनने वाला रेलवे स्टेशन है, रेलवे स्टेशन के साथ साथ metro station है, metro station के साथ साथ यहाँ पर बस अड्डा, आधुनिक बस अड्डा जहाँ से वोल्वो की डीलक्स बसेस भी चलेंगी। तो जो अब तक Greater Noida शहरवासियों को शिकायतें रहती थी कि शहर में कनेक्टिविटी के मामले में थोड़ा सा अभी कहीं कुछ खामियां है, रेलवे स्टेशन के मामले में खामियां है, तो वो सारी खामियां जल्द से जल्द दूर होंगी। सारी सब चीज़ें आप लोगों के सामने हैं, सब चीज़ें <coughs> गवर्नमेंट के ऑफिशियल द्वारा निगरानी में संचालित है। तो ये शहर के लिए, शहरवासियों के लिए और हमारे पूरे उत्तर भारत के लिए एक बहुत ही मतलब इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। इससे ज़रूर Greater Noida में रहने के लिए लोगों का क्रेज बढ़ेगा, लोग अपने बिजनेस के सिलसिले में आएंगे, उद्योग लगाएंगे, रिहाइश के लिए रहेंगे और ये आसपास के एरिया में भी निवेश के लिए, आसपास के एरिया में उद्योग के लिए ये परियोजना काफ़ी अहम होगी। तो इस परियोजना के बनने से शहर के विकास को शर्तिया रूप से पंख लगेंगे, शहर में विकास होगा, शहर में डेवलपमेंट होगा, शहर में इन्वेस्टमेंट आएगा। इन सब चीज़ों से शहर में एक विस्तृत इसकी परियोजना तैयार होगी और शहर को बहुत जल्दी अपना एक रेलवे स्टेशन मिल जाएगा, जो अब तक Greater Noida शहर हमारा रेलवे स्टेशन के नाम से वंचित था। तो साथियों, हमारी कोशिश रहती है आपको Greater Noida से संबंधित कोई भी सूचना, कोई भी लेटेस्ट अपडेट, कोई भी लेटेस्ट जानकारी, लेटेस्ट कोई भी आपका और तरह की जानकारी जो Greater Noida से संबंधित हो, जिनसे Greater Noida के शहर पर विकास पर कुछ ना कुछ इम्पैक्ट पड़ता हो, हमारी कोशिश होती है कि उन सब चीज़ों से आपको रूबरू कराएं। आज हमारा ये प्रयास था आपको Greater Noida में बनने वाले मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब के बारे में। उम्मीद करते हैं कि आपको इससे संबंधित काफ़ी चीज़ें समझ में आई होंगी, आपको आइडिया लग गया होगा। बाकी इससे संबंधित और कोई भी जानकारी या विचार विमर्श आप करना चाहते हैं तो हमारी कंपनी के कुछ फ़ोन नंबर्स हैं, उन पर आप कभी भी कॉल कर सकते हैं। <coughs> हमारी कंपनी का YouTube ऑफिशियल चैनल है Yamuna expressway Gurudev real estate. आप ऑफिशियली अनऑफिशियली YouTube चैनल को देखकर हमारी लेटेस्ट जानकारी लेते रहते हैं। बाकी आप दूसरे लोगों को भी बता सकते हैं कि Greater Noida से संबंधित कोई भी जानकारी अगर लेनी है तो आप हमारे नंबर्स हैं nine eight seven three double four two nine seven one, nine double six seven five one nine double zero two, nine eight nine double one double zero seven nine zero two. हमारे जो ऑफिस का एड्रेस है ऑफिशियली वो AC-14P Ansal Golf Link-1 Greater Noida, near आपका यथार्थ हॉस्पिटल और Yamuna expressway Authority के पास है। तो आप, आप, आप मौखिक रूप से भी आप क्वेश्चन कर सकते हो, कॉल पर नंबरों पर कॉल कर सकते हो, या आप ऑफिस पर भी आकर के आप इंक्वायरी कर सकते हो। तो साथियों, आज की वीडियो को करते हैं समाप्त। अगली बार मिलेंगे फिर किसी नए टॉपिक पर। जब तक के लिए नमस्कार साथियों।